टाटा मोटर्स ने Avinya कार का नाम Avinya ही क्यों रखा और इस नाम का मतलब क्या है? Avinya संस्कृत भाषा का एक वर्ड है जिसका अर्थ इनोवेशन होता है और साथ में इसमें आने वाला शब्द इन इंडिया को रिप्रेजेंट करता है। आइए जानते हैं Tata Avinya कार के बारे में। कंपनी के अनुसार ये इलेक्ट्रिक कार 2025 तक इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएगी। हालांकि अभी तक कंपनी की तरफ से कोई भी प्राइस नहीं बताई गई, लेकिन एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि ये brand new electric car market में 30 लाख रुपए की प्राइस तक अवेलेबल हो सकती है। Tata Avinya इलेक्ट्रिक कार बेहद आकर्षक डिजाइन और जबरदस्त फीचर से लैस बताई गई है। टाटा की electric mobility division Tata Motors passenger electric mobility ने इस नई कार को जनरेशन थ्री आर्किटेक्चर पर डेवलप किया है। कंपनी का कहना है कि अपकमिंग इलेक्ट्रिक कारों को इसी प्लेटफॉर्म पर बनाया जाएगा। कंपनी का कहना है कि इस कार की मैक्सिमम रेंज 500 km होगी। इस कॉन्सेप्ट में टाटा ने बटरफ्लाई डोर दिए हैं जो रोल्स रॉयस की गाड़ियों की तरह खुलते हैं। इसमें आगे के दोनों दरवाजे आगे की तरफ और पीछे के दोनों दरवाजे पीछे की तरफ खुलते हैं। इस कार में कंपनी ने आगे की दोनों सीटों को रिवॉल्विंग डिजाइन से लैस बनाया है, जिसका मतलब है कि इन सीटों को यूजर अपने हिसाब से हर तरफ घुमा सकता है। Tata Avinya के इंटीरियर को, को सिंपल रखा गया है। इसके स्टीयरिंग व्हील पर टच पैनल दिया गया है, जिससे इसके डैश में बड़े और जगह घेरने वाले इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की जरूरत खत्म हो जाती है। डैशबोर्ड पर साउंड बार भी दिया गया है। फ्रंट पैसेंजर के लिए दोनों तरफ पर्सनल टच कंट्रोल और हर सीट पर वॉइस कमांड असिस्टेंट की सुविधा भी होगी। कंपनी का कहना है कि Tata Avinya concept electric car की विंड स्क्रीन स्काईडोम व्यू का मजा देगी। यह विंड स्क्रीन कॉन्सेप्ट कार के बोनट से शुरू होकर फ्रंट सीट के ऊपर तक जाती है, जिससे इसमें बैठे लोगों को बेहद वाइड व्यू मिलेगा। कंपनी कार के लिए कनेक्टेड फीचर्स और खास सॉफ्टवेयर पर भी काम कर रही है। कंपनी का मानना है कि फ्यूचर की कारों के लिए सॉफ्टवेयर सबसे जरूरी चीज होगी। Software artificial intelligence, machine learning जैसी एडवांस टेक्नोलॉजी पर आधारित होगा। कंपनी अपनी अपकमिंग इलेक्ट्रिक कारों में ऑटोनॉमस ड्राइविंग टेक्नोलॉजी देने पर भी फोकस करने पर विचार कर रही है, जो टेस्ला कारों में मिलने वाले सिस्टम की तरह एडवांस होगा।